नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। मैं हूँ प्रॉफिट और आज हम बोरूटो चैप्टर नंबर 52 पे बात करेंगे, जो अभी कुछ ही देर पहले रिलीज़ हुआ है। इसमें काफ़ी उत्सुकताएं है लोगों को इस चैप्टर के बारे में, क्योंकि Naruto का नया फॉर्म भी है इसमें इंट्रोड्यूस किया हुआ और हिंट भी बताई गई है कि पॉसिबली Naruto मर भी सकता है इस फॉर्म का यूज़ करने के बाद। तो मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ और चलिए हम बिना कुछ ज़्यादा टाइम पास किए डायरेक्टली मतलब चैप्टर देखते हैं कि चैप्टर में क्या हो रहा है। तो मेरे पास कुछ इमेजेस है बेसिकली जो हाईलाइट करती है थ्रू मेन चैप्टर की स्टोरी। तो पूरा चैप्टर काफ़ी बड़ा है, तो मैंने इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पैनल्स निकाल के रखे हैं, तो उससे मदद होगी कि हम बेसिकली एक रिव्यू कर सके कि चैप्टर कैसा है। तो पहला, चलिए शुरुआत करते हैं। पहला आ, पहला पैनल ये है कि isshiki और सासुके दोनों के दोनों शॉक्ड है Naruto का फॉर्म देख के। isshiki की बोल रहा है कि ये कहाँ से निकाला है इसने, और सासुके भी शॉक्ड है बेसिकली कि इतना कमाल का चाकरा जो कि Naruto Naruto से सेंस हो रहा है वो देख के। नेक्स्ट इमेज पे देखते हैं। नेक्स्ट इमेज बेसिकली एक एक्सप्लेनेशन है इस फॉर्म का। तो कुरामा Naruto को एक्सप्लेन करता है, जो मैं आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं, मैंने पढ़ लिया है तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो वो ऐसा बोल रहा है कि जैसे न्यूक्लियर रिएक्टर या जैसे सन लाइट तैयार करता है, उसी हिसाब से ये Naruto ये फॉर्म है। तो सन बेसिकली कैसे हो रहा है कि हाइड्रोजन के जो पार्टिकल्स होते हैं वो कोलाइड होते हैं और वो कोलिजन से एनर्जी तैयार होती है। तो उसी सिमिलर प्रिंसिपल पे ये फॉर्म बेस्ड है। यूजुअली कैसे होता है, सेज मोड या कुरामा चाकरा मोड में Naruto वो चाकरा कहीं से एब्जॉर्ब करता है और फिर वो यूज़ करता है। लेकिन इस मोड में कुरामा और Naruto का दोनों का चाकरा मर्ज हो रहा है बेसिकली, और उससे ये फॉर्म तैयार हो रहा है। तो इसीलिए ये फॉर्म एक्चुअली इतना डेंजरस है, क्योंकि आ, ये दोनों का चाकरा कंज्यूम कर रहा है और जिस टाइम पे दोनों का चाकरा पूरी तरह से कंज्यूम हो जाएगा उस टाइम पे मर आ, मतलब वो मर जाएंगे बेसिकली। तो फॉर एग्जांपल जैसा गाड़ी में हम पेट्रोल डालते हैं, पेट्रोल ख़त्म होने के बाद गाड़ी आगे जा नहीं सकती, तो ये उन्होंने खुद की लाइफ ही एज अ एनर्जी यूज़ कर रहे हैं वो। तो इस ये उसका कुरामा का एक्सप्लेनेशन है इस फॉर्म का। तो और इसीलिए ये फॉर्म इतना पावरफुल भी है कि दोनों के चाकरा बेसिकली कंज्यूम हो रहे हैं ये फॉर्म में, ये फॉर्म को एनर्जी देने के लिए। तो ये ये नेक्स्ट पैनल बस वही एक्सप्लेनेशन आगे कंटिन्यू हो रहा है, लेकिन क्या कूल लुकिंग Naruto की इमेज है। ये ये सीन, ये मतलब ये ट्रांसफॉर्मेशन और ये फाइट एनीमे में देखने में बहुत ही मज़ा आने वाला है। होपफुली ज़्यादा हमें वेट नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए नेक्स्ट इमेज देखते हैं। नेक्स्ट इमेज में आप देख सकते हैं कि isshiki Naruto को मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन Naruto ठपाक से उसके एक सिर पे एक ही फटका मारता है और isshiki अपने मुंह के बल गिर रहा है। बहुत ही बहुत ही कूल लुकिंग इमेज है और इससे आपको पता चल सकता है कि Naruto की स्ट्रेंथ कितनी कितनी आगे बढ़ गई है। पहले एक पंच मारने को Naruto और सासुके को भी स्ट्रगल हो रहा था और Naruto बिना उसकी तरफ देखे, शायद आंखें भी बंद है, और एक पंच में isshiki को गिरा दिया। और चलिए नेक्स्ट पैनल देखते हैं। नेक्स्ट पैनल भी वही है, Naruto का पंच और isshiki नीचे गिरता हुआ। बहुत ही मज़ा आने वाला है ये चैप्टर जब एनिमेट होगा तो ये फाइट देखने के लिए। लेकिन आप आपको अंदाज़ा आ सकता है कि कितनी पावर Naruto की इसमें है। isshiki और सासुके दोनों के दोनों शॉक्ड है Naruto की पावर देख के। Naruto is actually beating ऐसा बोल रहा है और अब अच्छा लग रहा है ये देख के, क्योंकि पिछले चैप्टर्स में Naruto और सासुके जो कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है वो स्ट्रगल कर रहे थे और अब अब उनकी बारी है पीटने की, उनकी मतलब Naruto की बेसिकली। चलिए नेक्स्ट चैप्टर देखते हैं, next image I mean next image में भी सेम ही है। तो ये कुछ uh, थोड़े से uh, थोड़ी इमेजेस यही है कि Naruto कैसी धुलाई कर रहा है isshiki की। एक एक सही किक मारा है उसको मुंह पे, जो कि जिसका इफेक्ट दिख रहा है, आप देख सकते हैं isshiki को कुछ तकलीफें होने लगी है। और ये सीन मेरा सबसे फेवरेट सीन है। isshiki यहाँ पे चाकरा रॉड्स मारता है और Naruto एक ही हाथ से कुछ मूवमेंट किए बगैर, जैसे किसी गुब्बारे को पकड़ रहा हो ऐसा आराम से वो चाकरा रॉड्स को पकड़ लेता है। और ये कितना ये कितना सिग्निफिकेंट है ये नेक्स्ट इमेज में आप देख सकते हैं कि सासुके बोलता है कि वो उसके शारिंगन से भी वो चाकरा रॉड्स ट्रैक नहीं कर पाता और उन चाकरा रॉड्स को Naruto गुब्बारे की तरह, जैसा गुब्बारा स्लोली आपके तरफ आ रहा और आपने पकड़ लिया, उस उसी स्टाइल में फुल टशन में Naruto वो चाकरा रॉड्स को पकड़ लेता है, जो isshiki को भी सरप्राइज हो जाता है यहाँ पे। कूल लुकिंग Naruto का ड्राइंग है यहाँ पे। मैं, मैं मुझे बहुत खुशी हो रही है ऐसा देख के, क्योंकि आ, पिछले कुछ चैप्टर्स में Naruto की पावर्स को बेसिकली लो बताया गया था, या मे बी isshiki कितना डेंजरस विलन है वो दिखाने के लिए Naruto की पावर्स, Naruto और सासुके दोनों की पावर्स कुछ भी काम नहीं आ रही थी। तो पुराना पावरफुल Naruto देख के मुझे बहुत बहुत ही खुशी हो रही है और मुझे मुझे यकीन है कि आपको भी हो रही होगी। तो ये नेक्स्ट इमेज है जो कि थोड़ा थोड़ा दूर जो हिडन विलेज में लेके जाती है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कवाकी बेसिकली सेंस कर रहा है, जो कि उसका राइट हैंड रहता है वो Naruto Naruto ने उसको दिया रहता है और Naruto के चाकरा पे चलता रहता है। तो बेसिकली वो सेंस कर रहा है कि उसका चाकरा अभी वीक होने लगा है। तो Naruto का जो पावर का पीक था वो अभी मे बी रीच हो गया है और अभी अभी ढलान पे उतरने लगा है। Naruto का चाकरा अभी बेसिकली डेंजरस लेवल्स पे कंज्यूम होने लगा है, तो उसका वीक होने लगा है। तो आ, दिवाली ख़त्म हो रही है बेसिकली, और सासुके नेक्स्ट पैनल में सासुके भी यही आ, बोल रहा है कि चाकरा उसका ड्रॉप हो रहा है, और Naruto भी मतलब वही सोच रहा है कि आ, अभी अभी दिवाली ख़त्म, अभी अभी Naruto प्रॉब्लम में आ रहा है। तो हम थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन की तरफ बढ़ते हुए नेक्स्ट पैनल में आप देख सकते हैं कि isshiki को जो कुछ भी डैमेज जो है उसका बताया गया है कि वो भी उसके मुंह से भी खून निकल रहा है, इतनी मार पड़ी है उसको, और चिढ़ा हुआ है वो अपने अपने Naruto पे। और Naruto यहाँ पे बोल रहा है कि now the real game begins, कि बेसिकली पहले isshiki मरता है या पहले Naruto मरता है। चलिए नेक्स्ट इमेज देखते हैं। नेक्स्ट इमेज में बेसिकली कुरामा का वापस थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रहा है आ, कि isshiki मारना इतना आसान नहीं है, आ, लेकिन हमारे ये जो Naruto का फॉर्म है उसका उसका एक एडवांटेज भी है। तो आपने पहले के चैप्टर पहले के इमेजेस से समझा होगा कि बेसिकली Naruto की पावर कंज्यूम हो रही है और लाइफ लाइफ एनर्जी भी कंज्यूम हो रही है। तो कुरामा उसको बता रहा है कि तुम जितना उसको हिट करोगे उतना उसकी भी लाइफ एनर्जी कम होगी। तो यहाँ पे कुरामा Naruto को बोल रहा है कि आ, ये फॉर्म का डिसएडवांटेज जो है कि हम वो खुद की लाइफ खतरे में है, लेकिन एडवांटेज भी है कि हम दूसरों की, दूसरे की लाइफ लाइफ फोर्स जो है वो कम कर सकते हैं। तो भी कुरामा उसको Naruto को बोल रहा है कि तू जितना हो सके उतना मार ताकि इन्शिकी का लाइफ फोर्स कम हो जाए, तो वो हमसे जल्दी मर जाए और हम मतलब हमारे फेवर में कुछ डिसीजन हो। तो Naruto वही देख के इन्शिकी की तरफ चार्ज कर रहा है, वो भी वही सोच रहा है। आप देख सकते हैं पैनल में कि उसका लाइफ फोर्स पहले ट्वेंटी आवर्स तक था, लाइफ स्पैन या लाइफ फोर्स ट्वेंटी आवर्स तक वो ज़िंदा रह सकता था। वो जो Naruto ने धुलाई की है अभी वो आधे घंटे से भी कम हो गया है। तो it's a race against time basically. और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुरामा वही बोल रहा है कि save the rest of his life before hours runs out. तो Naruto को फाइनल पुश करने को बोल रहा है कि धुलाई कर और जितना हो सके उतना, तो वो वीक हो जाए और मर जाए। तो आगे के भी यही एक आध दो इमेजेस है, Naruto कूद पड़ा है बेसिकली और पंच पे पंच मारे जा रहा है। और आ, बोल सकते हैं कि ये इंची को भी पता चल गया कि उसके फोर मतलब Naruto का चाकरा क्योंकि वीक हो रहा है तो फोर्स नहीं है, लेकिन वो लाइफ फोर्स मतलब पंच में फोर्स नहीं है, लेकिन इंची का लाइफ फोर्स बेसिकली वो निकाल रहा है वो, आ, हर एक फाइट में। तो वो इंची ने फिगर आउट कर लिया और आ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो बोल रहा है थोड़ा थोड़ा एडवांटेज पे आ गया क्योंकि Naruto की पावर घट रही है, तो इंशिकी को थोड़ा सा अपर हैंड आ गया है और वो आ, वो ऐसे वो, वो ऐसे सोच रहा है कि क्योंकि मेरा लाइफ फोर्स कम हो रहा है तो उसको क्विकली कवाकी पे ट्रांसफ़र कर देना चाहिए क्योंकि ये बॉडी अभी ज़्यादा टाइम तक रहने नहीं वाली। तो आ, हम नेक्स्ट चैप्टर देख सकते हैं कि next image I mean sorry next image में आप देख सकते हैं कि एक पोर्टल बेसिकली खुला हुआ है और कवाकी वो Naruto के हैंड को देख रहा है और आ, ये ये एक ये इस चैप्टर का मे बी ट्विस्ट आप बोल सकते हैं कि वो पहला जो पैनल दिखाया गया था जहाँ पे कवाकी सेंस कर सकता है Naruto के चक्रा को, तो इंचिकी भी सेंस कर सकता है Naruto के चक्रा को। ये उन्होंने ट्विस्ट डाल दिया है यहाँ पे कि कवाकी के पास जो Naruto का हैंड है वो वो Naruto के चाकरा से पावर्ड रहता है, तो इंचिकी वो सेंस कर लेता है और उसको पता चल जाता है कि कावाकी कहाँ पे है बेसिकली। तो ये काफ़ी डेंजरस सिचुएशन होती हुई और इसलिए वो यहाँ पे पोर्टल खड़ा कर देता है और कवाकी वो उस डिमेंशन से उठा के मतलब हिडन लीफ से उठा के यहाँ पे लेके आता है। तो आ, मुझे पता नहीं अभी क्या होने वाला है और डेंजरस सिचुएशन जो जो अवॉइड करना चाहते थे अभी Naruto की पावर कम हो चुकी है, सास्के और Boruto तो पहले से ही मार खा चुके हैं और अभी इंच इंची की बेसिकली थोड़ा सा ओवर पावर कर रहा है और कवाकी भी आ गया है, तो वो अपनी बॉडी मतलब वो अपना लाइफ फोर्स उसमें ट्रांसफ़र करके वापस उसे कर्मा दे सकता है। तो यही बेसिकली एंड है। वो वो यही बोल रहा है उसको कि होकाके को बेसिकली वो बोल रहा है कि थैंक्स बोल रहा है कि क्योंकि Naruto ने अपना अपना हाथ वो कवाकी को दिया था और उसके चाकरा से वो पावर था, तो आ, इसलिए उसने उसको सेंस कर लिया और यहाँ पे लेके आ गया। तो बहुत ही डेंजरस सिचुएशन हो रही है। और यहाँ पे आप अगर देख पाए तो शायद ना जो Boruto की हालत ख़राब थी उसका जोगन एक्टिवेट हो गया है, लेकिन तो दो बड़े क्लिफ हैंगर्स यहाँ पे आए कि प्रॉब्लम में आ गया है कि कवाकी यहाँ पे आ गया है, Naruto का फॉर्म अभी ज़्यादा पावरफुल नहीं रहा है और Boruto का जोगन एक्टिवेट हो गया है। आई थिंक सो ये ये जोगन ही है, सो मे बी वो जी हाँ अभी अभी आगे चैप्टर में कमाल होने वाला है। ये कमाल का हैंग ये कमाल का चैप्टर एंड था। और होपफुली आप आपको ये चैप्टर कैसा लगा ज़रूर कमेंट सेक्शंस में बताइएगा। और अगर आपको ये रिव्यू पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। एटलीस्ट ये चैप्टर में तो Naruto मरा नहीं, इसलिए मैं बहुत खुश हूँ। और Naruto का फॉर्म भी काफ़ी अच्छा था। आई थिंक ये चैप्टर काफ़ी अच्छे काफ़ी अच्छे पॉइंट पे आके रुका है। और बस बुरा इसी बात का लग रहा है कि हमें एक महीना और रुकने रुकना पड़ेगा इस चैप्टर नेक्स्ट चैप्टर के लिए। लेकिन जी हाँ, आपको ये चैप्टर और Naruto का फॉर्म कैसा लगा ज़रूर कमेंट सेक्शंस में बताइएगा। और लाइक और सब्सक्राइब करिएगा अगले Boruto के जो न्यूज़ है उसके बारे में, जो कुछ स्पॉयलर्स आएंगे या को और या और कुछ एनिमीज़ के मैं रिव्यू डालूँगा उसके लिए। तो होपफुली आपको पसंद आया होगा and I will see you in the next video guys. Thanks for watching.